अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक नंबर टू में ये पढ़ने जा रहे हैं कि जो हमारे पास रिसर्च बेस्ड मेथड हैं क्लासरूम में एक टेक्स्ट को बावाज़ बुलंद पढ़ने के, उसका आखिरी और इंटरेस्टिंग मेथड क्या है, जिसका नाम है Print Referencing. सो, हमारे सामने कंटेंट मौजूद है। प्रिंट रेफरेंसेस बुनियादी तौर पे आ, ये एक ऐसी टर्म है जो वर्बल भी हो सकती है और नॉन वर्बल भी हो सकती है। जब हम कहानियाँ बच्चों के सामने बावाज़ बुलंद पढ़ रहे होते हैं तो हम वर्बली या नॉन वर्बली बच्चों को क्यूज़ देते हैं आ, कुछ टेक्स्ट के कॉन्सेप्ट के ऊपर या किसी वर्ड के ऊपर या किसी टर्मिनोलॉजी के ऊपर इशारा करके आ, बताने की कोशिश करते हैं कि ये क्या है, या बच्चों से पूछते हैं कि हमारा फोकस इस वर्ड के ऊपर है या हमारी अटेंशन इस टर्मिनोलॉजी के ऊपर होनी चाहिए, या ये कहानी जो चल रही है उसका स्पेसिफिक फोकस इस कॉन्सेप्ट या टर्मिनोलॉजी के ऊपर मौजूद है। सो, uh, ये जो क्यूज़ होते हैं ये एडल्ट जो होते हैं कहानियाँ सुनाते हुए बच्चों को दे रहे होते हैं। इनका इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं, uh, क्या चीज़ें हैं जो हमारे सामने कहानी के अंदर मौजूद होती हैं जिसको हम पिन पॉइंट कर सकते हैं। नंबर वन है आपकी कहानी की और रिटन टेक्स्ट की फॉर्म हो सकती है, इलस्ट्रेशन की फॉर्म हो सकती है कि वो किस किस्म का टेक्स्ट है। आप उसकी फ़ीचर्स के ऊपर उंगली रख सकते हैं, पिन पॉइंट कर सकते हैं, अटेंशन बच्चों के लेके जा सकते हैं, या आप जो पर्पज़ है उस कहानी का उसके ऊपर बच्चों का फोकस या अटेंशन लेके जाना चाहते हैं और उस चीज़ को प्रिंट के ऊपर फोकस करवाना चाहते हैं पिन पॉइंट करके। ये सब बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीक़ेकार ये है कि बच्चों को Print Referencing के लिए क्या तरीका इस्तेमाल किया जाए। आप अपनी उंगली रखें आ, या आप वहाँ पे कोई ना कोई मार्कर या पेन रखें। अगर वो आपके मल्टीमीडिया पे चल रही है तो आप डिफरेंट गैजेट यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ आप बच्चों को बता सकते हैं कि आप कैसे रीड कर रहे हैं, आप किस डायरेक्शन में रीड कर रहे हैं, कौन सा वर्ड है जिसके ऊपर आप एम्फसाइज कर रहे हैं। सो, जैसे जैसे आपकी उंगली चलती है या जैसे जैसे आपका पॉइंटर चलता जाता है, बच्चों की आंखें भी वैसे ही उसी डायरेक्शन में मूव ऑन करना शुरू हो जाती हैं। जहां आप रुकते हैं बच्चों की अटेंशन वहीं रुक जाती है। जहां आप सवाल करते हैं या आप स्ट्रेस देते हैं, बच्चे उस स्ट्रेस को प्रॉपर तरीके से समझ सकते हैं। Print Referencing Referencing के अंदर डेफिनेटली बच्चों की हम ना सिर्फ अटेंशन डिफरेंट वोकैबुलरी के ऊपर, सेंटेंस के ऊपर, उसके स्ट्रक्चर के ऊपर, उसकी फॉर्म या फंक्शन के ऊपर अटेंशन को लेके जाते हैं, बल्कि इस तरीके से पढ़ने से बच्चे जो हैं वो प्रिंट के अंदर इटसेल्फ इंटरेस्ट लेना शुरू कर देते हैं और उनको बहुत सी चीज़ों का पता चल जाता है कि डायरेक्शन क्या है, कहाँ रुकना है, कैसे पढ़ना है, और ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ है, जिस अरेंजमेंट में लिखा हुआ है, जहाँ लिखा हुआ है, इसका मकसद भी उनको समझ आना शुरू हो जाता है। आ, बच्चे जब रिटन लैंग्वेज उनके सामने आती है तो डेफिनेटली जो इम्पोर्टेंट चीज़ उनके सामने आ जाती है, और ना सिर्फ वो उस रिटन लैंग्वेज पे अटेंशन देते हैं बल्कि उस लैंग्वेज को किस तरीके से, किस हैंड राइटिंग में, किस फ़ॉन्ट साइज़ में और किस स्टाइल के अंदर पेपर के ऊपर बैलेंस किया गया है, बच्चे इन चीज़ों को भी ज़रूर देखते हैं और अपना इंटरेस्ट उसके अंदर शो करते हैं। क्यूज़ जो हैं हम बच्चों को किस किस्म के दे सकते हैं जहाँ आप फोकस करना चाहते हैं या किसी वर्ड या टर्मिनोलॉजी के अंदर। वो क्यूज़ जो होते हैं वर्बल भी हो सकते हैं, नॉन वर्बल भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप पढ़ते पढ़ते पॉइंट आउट कर सकते हैं उस वर्ड के ऊपर और बच्चों की आंखों में आंखें डाल के देख सकते हैं और इशारा कर सकते हैं कि ये वर्ड्स ये हैं, या आप बच्चों से कुछ सवाल कर सकते हैं, आ, उस टर्मिनोलॉजी के ऊपर अपना कोई कमेंट या अपनी एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। आ, मकसद क्या होता है कि बच्चों की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए, बच्चे वो अल्फ़ाबेट सीख जाएं या टर्म या वो वर्ड या कॉन्सेप्ट उनकी समझ में आ जाए और उन्हें पता हो कि ये इस प्रिंट के अंदर ये टर्म कहाँ पे मौजूद है। स्टडीज़ हमें ये बताती हैं कि अगर आप कोई कहानी पढ़ रहे हैं तो it is good कि आप चार या तीन से ज़्यादा जो हैं, तीन से पाँच से ज़्यादा टर्म्स की एक्सप्लेनेशन ना करें। आ, तीन या पाँच के अंदर अंदर आप अपनी वोकेबलरी पहले ही चूज़ कर लें या टर्मिनोलॉजीज पहले ही चूज़ कर लें। अगर आप बहुत ज़्यादा हर थोड़ी देर बाद हर सफ़े पे दो या एक या हर सफ़े के बाद सात आठ टर्मिनोलॉजीज़ बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे तो कहानी का सीक्वेंस टूट जाएगा और जो आप उन्हें सुना रहे हैं उसका टेम्पो टूट जाएगा और बच्चे भूल जाएंगे कि आप उन्हें क्या सुना रहे हैं और आपकी अपनी अटेंशन डाइवर्ट हो जाएगी कि इस कहानी को बावाज़ बुलंद पढ़ने का मकसद क्या था। आ, इसके अलावा कि आप उनको टर्मिनोलॉजी सिखाना चाहते हैं, एक मकसद ये है कि रीडिंग को एंजॉय किया जाए आ, और उसमें इंगेज हुआ जाए। तो ये चीज़ ख़त्म जैसी हो जाएगी डेफिनेटली बच्चों का इंटरेस्ट भी वैसे ही ख़त्म हो जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप ज़्यादा टर्मिनोलॉजीज़ अपनी एक सिटिंग के अंदर जो आप रीड अलाउड की सिटिंग जो है बच्चों के साथ प्लान करें उसमें ना लें। इट इज़ गुड कि आप मल्टीपल रीड अलाउड कर रहे हो एक हफ्ते में तीन चार दफ़ा, तो आप उन टर्मिनोलॉजीज़ को बार बार इस्तेमाल करें ताकि बच्चों को वो ज़हनशीन हो जाएं, बच्चे उनको बार बार सुनें, बच्चों का फोकस बार बार उस आ, आपका जो प्रिंट है जिसमें आपका टेक्स्ट मौजूद है वहाँ जा सके और उन्हें पता चले कि ये कहाँ कहाँ लिखी हुई है। नॉन वर्बल क्यूज़ जो हैं वो ज़्यादा बेहतर होते हैं बच्चों की अटेंशन कैच करने के लिए, उनका फोकस जो है आ, आप जिस जो टर्मिनोलॉजी सिखाना चाहते हैं उनकी तरफ लाने के लिए, ना कि आप यकदम पढ़ना छोड़ दें और बच्चों से सवाल जवाब करना शुरू कर दें और यकदम बच्चे जो हैं वो उस फ्लो से उस एनर्जी से निकल जाएं और वो आपके सवाल में इंगेज हो जाएं और भूल जाएं कि आप क्या पढ़ रहे थे। आप इसका अच्छा तरीक़ेकार ये है नॉन वर्बल क्यूज़ का कि डेफिनेटली बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, तो उनकी किताबों में इलस्ट्रेशंस तो मौजूद होंगी ही होंगी। आप अगर किसी टर्मिनोलॉजी या वर्ड का मीनिंग बताना चाहते हैं तो आप इलस्ट्रेशन में उसको पिन पॉइंट कर सकते हैं। आ, अगर वो इतनी आसान है और समझ आ सकती हैं तो बच्चे डेफिनेटली उस इलस्ट्रेशन में देखेंगे। आप पोज लें, वहीं से दोबारा पढ़ना शुरू करें, बच्चों को पता चल जाएगा कि ये वर्ड इस तस्वीर में क्या है, किस एनिमल का नाम है, किस बर्ड का नाम है या किस फॉर्म ऑफ प्लांट की तरफ आप इशारा कर रहे हैं कि उसका ये मतलब है, ये टर्मिनोलॉजी है और वो इलस्ट्रेशन में ऐसा दिखता है। एडल्ट्स को आ, जो हम टीचर्स को एडवाइस करते हैं या पेरेंट्स को एडवाइस करते हैं, जो भी टर्मिनोलॉजीज आप इस्तेमाल करने जा रहे हैं।
प्रिंट के अंदर उसकी एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं। डेफिनेटली वो इतनी आसान होनी चाहिए कि वो बच्चों को समझ आ जाए, जिसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर टर्म्स मुश्किल हैं मुश्किल हैं तो आप उसको डिक्शनरी से मत देखें, आप उसको एडवांस लेवल के किसी सॉफ्टवेयर से जाके चेक ना करें, बल्कि आप उसको खुद डिफ़ाइन करें बच्चों के लेवल के मुताबिक, ताकि बच्चे उसे समझ सकें और उसको इस्तेमाल कर सकें।